नमस्कार, SPN 9 News में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ दिनेश कुमार बात करेंगे बिहार की राजनिती की बिहार की राजनिती में RJD और कॉंग्रेस पार्टी के बीच यहाँ पर सीट शेरिंग को लेकर सहमती बन गई है 26 सीटों पर RJD चुनाव लड़ने वाली, 9 सीटों पर कॉंग्रेस पार्टी अपने प्रतियाशी मैदान में उतारेगी, वहीं 5 सीटों पर वाम दलों के प्रतियाशी मैदान में उतरने वाली है लेकिन आपको बता दें कि जिस तरीके से RJD सबसे बड़े दल के रूप में बिहार में चुनाव लड़ रही है क्योंकि दूसरी तरफ भारती जनता पार्टी भी 17 सीटों पर ही मैद चुनाव लड़ती नजर आ रही है ऐसे में RJD की कोशिशे हैं कि 26 सीटों पर चुनाव लड़ रही पार्टी कम से कम 50-50 सीटों पर जीत दर्ज करे ऐसे में जिस तरीके से जो खबरे सामने आ रही है बिहार की सारण सीट से लालू प्रसाद यादव ने अपनी बेटी रोहीनी अचारी को मैदान में उतारने का फैसरा किया है उसके बाद जिस तरीके से 23 प्रताप यादव की तबियत पिछले दिनों खराब हुई थी उनका हाल चाल जानने के लिए उनकी पतनी ऐश्वरे राय हस्पताल पहुंची थी और लगातार तेजस्वी यादव की उत्तम स्वास्थी की कामना करती विन नजरा रही थी ऐसे में अब लालू परिवार 13 प्रताप यादव की पतनी ऐश्वीरे राय को चुनावी मैदान में उतारने पर बड़ा फैसला लेने वाला है लगातार इस बात की चिंतन मंथन चल रहा है कि लगातार जो इस्थिती स्वक्त आरजेडी की इपक्स में बनी हुई है यानि कि पिछले दिनों जिस तरीके से बिहार के पटना के गांधी मैदान में जो जनवी श्वास रहली हुई लाखों की संख्या में भीड उमड़ करके आई तमाम समर्थकों ने आरजेडी को एक तरफा समर्थन देने का यहाँ पर वायदा किया तो ऐसे में लालू परिवार चाहता है कि ऐसे में उनके परिवार से बेटी रोहिनी अचारे के साथ साथ बहु एश्वरय राय भी चुनाव लड़ती भी नजराए ऐसे में तमाम चिंतन मंथन चल रहा है और एश्वरय राय जो वर्तमान में तेजप्रताप यादव के खिलाब तलाक के मामले में कोट में जूज रही है एक बार फिर से लालू प्रसाद यादव परिवार उन्हें अपनी पार्टी का और परिवार का हिस्सा बनाना चाहता है आपका बता दे कि जिस तरीके से तेजप्रताप यादव के पिछले दिनों स्वास्ते स्थिति में कुछ गड़बड़ी आई थी उसके बाद जिस तरीके से उनकी पतनी ने लालू परिवार से मुलाकात की परिवार से मुलाकात करने के बाद वे काफी खुश नजर आई और ऐसे में राबडी देवी ने उमीद जताई कि आने वाले वक्त में एश्वरय राय हमारे साथ मिलकर ही हमारे परिवार को आगे चलाएंगी अब देखना ये होगा कि क्या लालू परिवार यहाँ पर बड़ी बहु एश्वरय राय को मैदान में उतारेगा क्योंकि जिस तरीके से विहार में लालू प्रसाद यादाव का सियासी आधार है उस आधार का फायदा उठाने के लिए आरजडी कोशिश को करती भी यहाँ पर देखी जा सकती है और बीज़ेपी के लिए यहाँ पर मुश्किले खड़ी हो सकती है फिल्हाल इस खबर में इतना ही देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहे हैं एस पेन नए में